Hello guys, Aapka hamare Youtube Channel Technical Sweta में swagat है। Guys aaj ke is video में हम phonepe se upi id में पैसा transfer करना सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain कि phonepe se upi id में paise kaise transfer kare या फिर phonepe se upi id में paise kaise bheje तो आज का ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो Guys phonepe se upi id में पैसा transfer करने के लिए सबसे पहले आपको phonepe का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर हम इसे ओपन कर लेते हैं। PhonePe का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको PhonePe के होम स्क्रीन में transfer मनी के नीचे यहाँ पर आपको चार ऑप्शंस दिखाई पड़ेंगे। जैसे कि यहाँ पर है to mobile number, to bank UPI ID, to self account और चौथा नंबर में है चेक बैंक बैलेंस। यानी कि यहाँ से आप किसी को मोबाइल नंबर में भी पैसा transfer कर सकते हैं, UPI ID के थ्रू पैसा transfer कर सकते हैं। फिर है सेल्फ अकाउंट, उसके बाद है चेक बैंक बैलेंस, यानी कि यहाँ से आप बैंक का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं। तो Guys agar aap phonepe se upi id में पैसा transfer करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टू बैंक UPI ID में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपका दो ऑप्शन है, पहला है बैंक अकाउंट्स का और दूसरा है UPI ID का। तो Guys यहाँ पर आप किसी को बैंक अकाउंट में पैसा transfer करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है। और अगर आप किसी को UPI ID में पैसा transfer करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको UPI ID select कर लेना है। तो यहाँ पर आज के इस video में हम आपको UPI ID में पैसा transfer करके दिखाएंगे, इसलिए यहाँ पर हम UPI ID select कर लेते हैं। UPI ID select करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे एक ऑप्शन है ऐड UPI ID का। तो यहाँ पर आपको ऐड UPI ID में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। ऐड UPI ID में क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको ऊपर में कुछ लिखा हुआ है, यहाँ पर जैसे है you can send और request money to the UPI ID of your contact, यानी कि इसका मतलब है कि आप अपने संपर्क के UPI ID को पैसे भेज सकते हैं या फिर प्राप्त कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ लिखा है the name of the contact is return unsuccessful verification of the UPI ID, यानी कि इसका मतलब है कि UPI ID के सक्सेसफुली वेरिफिकेशन के बाद आप संपर्क का नाम आपको यहाँ पर दिखाया जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर है नीचे बेनिफिशियरी UPI ID. तो आप जिस UPI ID में पैसा transfer करना चाहते हैं वह UPI ID यहाँ पर आपको इंटर कर लेनी है। तो यहाँ पर हम UPI ID इंटर कर लेते हैं। UPI ID इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको एक वेरीफाई का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आपको वेरीफाई में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप वेरीफाई में क्लिक करते हैं, यहाँ पर आप जिस व्यक्ति को पैसा सेंड कर रहे हैं, यानी कि जिस UPI ID में आप पैसा सेंड करना चाहते हैं, वहाँ पर उस UPI ID का यहाँ पर आपको नाम शो होगा। जैसे कि उस UPI ID में जिस व्यक्ति का नाम है वह नाम यहाँ पर आपको शो होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक ठो ग्रीन टिक है, यानी कि ये आईडी सक्सेसफुल वेरीफाई हो गया है। उसके बाद यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन है निक नेम का, तो यहाँ पर आप निक नेम डाल भी सकते हैं और अगर आप इससे डालना नहीं चाहते हैं तो ये ऑप्शनल है। अगर आप यहाँ पर निक नेम नहीं भी डालते हैं तो ये इससे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे एक सेव का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको सेव के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम सेव के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप सेव के ऑप्शन में क्लिक करते हैं, ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेता है और जैसे ही यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीट हो जाता है, यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आता है। तो गाइज यहाँ पर अमाउंट डालने का ऑप्शन आता है, यानी कि आप उस UPI ID में कितना पैसा transfer करना चाहते हैं वह अमाउंट यहाँ पर आपको इंटर कर लेनी है। तो यहाँ पर हम आपको दिखाने के लिए कुछ अमाउंट इंटर कर लेते हैं। अमाउंट इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे ऑप्शन है ऐड ए मैसेज का और ब्रैकेट में लिखा है ऑप्शनल, यानी कि अगर आप जिस व्यक्ति को जिस UPI ID में पैसा transfer कर रहे हैं, अगर आप यहाँ पर कुछ मैसेज लिखना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कुछ मैसेज लिख भी सकते हैं, लेकिन ये ऑप्शनल है। अगर आप यहाँ पर कुछ मैसेज नहीं भी लिख सकते हैं तो नीचे आपका डायरेक्ट ऑप्शन है प्रोसीड टू पे का, तो यहाँ पर आपको डायरेक्ट प्रोसीड टू पे में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। जैसे ही आप प्रोसीड टू पे में क्लिक करते हैं, यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट का नाम आता है, यानी कि आपके PhonePe में जो बैंक अकाउंट ऐड है, यानी कि आप जिस बैंक अकाउंट के थ्रू पैसा transfer करना चाहते हैं उस बैंक अकाउंट का यहाँ पर नाम आएगा और नीचे है पे, और जितना रुपया आप transfer करना चाहते हैं उतना रुपया यहाँ पर शो होगा। तो गाइज यहाँ पर UPI ID में पैसा transfer करने के लिए यहाँ पर आपको पे में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं।
जैसे ही आप पे में क्लिक कीजिएगा यहाँ पर आपका कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेगा और जैसे ही यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीट होता है आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो Guys यहाँ पर आपके PhonePe में जो बैंक अकाउंट ऐड है उस बैंक अकाउंट का UPI पिन यहाँ पर आपको इंटर कर लेनी है। तो यहाँ पर हम UPI पिन इंटर कर लेते हैं। UPI पिन इंटर करने के बाद यहाँ पर आपका नीचे चेक मार्क का ऑप्शन है, तो यहाँ पर आपको चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम इसे क्लिक कर लेते हैं। तो जैसे आप चेक मार्क के ऑप्शन में क्लिक करते हैं ये कुछ देर तक प्रोसेसिंग लेता है और जैसे ही यहाँ पर प्रोसेसिंग कंप्लीट होता है यहाँ पर सक्सेसफुली पैसा transfer हो जाता है। तो Guys I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।